करता हूं कि अभी-अभी मैं पैदा हूँ बच्चा हूं और आप सब करें और मैं जो भी करूं अनन्द के साथ करता हूं और आपको भी अनन्द दिलता हूं कि आप साथनात्मत जीवन जी हैं आप तो अनन्द के साथ रहेंगे अपके वरिवाद के साथ लेगी आपके गरी में आपके गमानी रहें और आपको देका बहते हैं कि बृत्त करने के लिए जो गुरु की खुर्मा बढ़त किया वे यहां बैठता है वहाँ से उसके सुगत हम और फइल जाती और वही सातना का पांच दिन मेरे को सारणा की ले देदो, मैं आपको सुघर्दी फूल बनाओंगा जो आपके महक सारे संसार को पाइल सके, यह मेरी क्या रहेंगा। जर्म दिवस तो एक मेरा बहाना है कि आपके सार बिलने का, आज गुजरात के सालत, जो ने ये गुरुपुर्णी वाशीर कहा है खेदरबाद, और कहा मेरा गाओं, वहां से मैं आगर यहां आपके पाल बैठता हूँ, तो इसके बीचे कोई ने कोई गुरुपुर्पा का का चाहता हूँ, मैं आपको चाहता हूँ कि आप भी उस साद्ना के बल पर आईसे की बने, एक खूल, अगर एक खूल को बीच लगाते हैं, तो उससे हजार फूल आते हैं, उसी तरह गुरुजी ने एक बीच लगाया, आज ये हजार फूल पूल आज भी खिल रहे हैं, अगर अगर एक एक लगाएंगे तम लाखों में बदल जाएगे और हमारे भारत में जिस प्रकार का सानात्म दर्ण। का गुरूजी ने एक सपना देखा था वो सपना फोर्ण गरेंगे। मैं चाहता हूँ कि साधना मार्थ पर आप चलो आगे का का मैं देखता हूँ कि आपके ऊपर कोई हवी नहीं हो सकता। आप सभी के उपर हवी हो जाएगे। जिस दिन हम साथना अत्मा गुष्टिकॉंड से आगे चलते हैं, साथना गुष्टिकॉंड ये जरूर है, साथना गुष्टिकॉंड में अरचने आती हैं, तकलीफे आती हैं, लेकिन सहर करने की शक्ती भी उतनी होती है, और जिसका साथना का बल नहीं है, वो कष्टों को सह कर सकता और भटक जाता है हम भटकने वाले नीम हैं साधना में कितने ही कष्ट कितना भी वर्वास अंगों करना पड़े हम जरूर अपने लक्ष को प्राप्त करेंगे हम राजा बनकर ही पतलाएंगे कि हम क्या है अब जिस दिन एक आले होगा उस दिन गुरुजी जहां भी है प्रसनता के साथ कहेंगे कि आप प्रेट है कभी भी किसी कष्टों से आप जूज कर भागने ही जाना आपके बीचे एक योग की बुरु खड़ा हुआ है इस वात को आप ध्यान मेरतना कि आपके पीछे खड़ा खड़ा हुआ विक्तितवर्द वह है जो आपको पर जिरने आपको गिरने नहीं देगा और आपको लेकर अपने साथ चलेगा केवल केवल और केवल उसमें आपको करने का है उसकी उंगली पकड़कर चलना है उसकी उंगली पकड़कर चलना है उतनी दूद जहां तको ले जा सके और जिस दिन वो उंगली आपकी उंगली वो पकड़ का दिन है और मुखर दिन आएगा आप सिद्धाशन पर क्या सारी देवता हों कि करें आपको भूमने को मिलेगा देवता है आपकी दर देखेंगे जो एकाली हुआ मैं कल भी कहा हूँ और आज भी गर्ड़ के साथ कहता हूँ जितने लोग मुझे आज 20 साल से 22 साल से जुड़े हैं कभी मेरे से भटके नहीं और बाहर गये नहीं क्योंकि गुरुली ने ऐसा ही बंदन मांधा है जो बंदन जूटने करें बहुत कवा ने कोशिश की तोड़ने आज इस जन्म दन के उप्रक्ष में मैंने आज दिन पर जिस गुर्दल भूने शुरी मांधा के पास जो हवन संपन हुआ और कल दो दिन से भी हम जी साथना के बलपत चली मुझे जाना बात करने का समय ने साथना करने का समय जाना मिला इस बार और यह जीवन का बहुत इस साथ जन्म के लिए साथ देगे जो साथना आपको अदर आपको कभी नीचे कितने नहीं देगे जो साथना संपन के कि मैं आप सभी को शिर्वात देता हूं कि हम ऐसे ही कारी आगे करते रहें गुरी कहा करते थे कि अधना दान करोगे तो अधना खांके जीरन हो जाएगा वस्तर रान करोगे वस्तर फट जाएगा लेकिन ग्यान दान करोगे तो तुमारे साथ फिलियों तक तुमारा अधना उसकी पिडि में कभी बुर्दू जोग जन्मन नहीं लेते और जहां बुर्दू और बुर्दू जन्मन नहीं लेते वो तो अपने जुधारतर जीओन जीते हैं और दस इवों को लियकर चलते हैं आज बस रहे डाले बहुत अच्छा पांदा पहने बोलेगे तो र पफट जाएगा, अन्खायें में जीरन हो जाएगा, लेकिन ज्ञान जो है तुम्हें ही लें तुम्हारी फैमिली को तुम्हारे गरीब बूचे में रहने और दोस्तों को लिका चाहेगा, और ज्ञानदान के कारिकरम को ही शिविर कहते हैं, और ये शिविर जिसने किया, वो इसके साथ जन्मों का, इसके बच्चे का है, स्वयतान के बच्चे को भाई को अपने पहर पर खड़े रहने वाले होंगे किसी को भीग मांगने नहीं वाले होंगे, क्योंकि इस द्ष्ष्वरी होता है, शिविर का मातियम, आज मैं आपके सामने बैठाऊ, मैंने भी पुर वितुर पाथीं, जिनकी भी मारती कि उस्वा से हैं। हम कभी भी प्रशान इस्लिये होते हैं जरी हिं व्लीष्ट जिवन कहलता है। हम जें, तो ऐसे जें कि चार लोग खहलें, कि यह सज मुझे है, डाटर नाटर नाटर सीमा जी का शिश्य है, और इसने संसार को बदला है, यह बात कहने, यह आपको आशिर बात देता हूँ, आगे का कारिकरम, अभी पावल पैन समझाएगी, क्या करना है आजी? झाल